शहर के उद्योगपति अनिल अंबानी इनके घर के सामने में बारूदी विस्फोट के तकरीबन 300 स्टिक मुंबई पुलिस ने बरामद किए थे। इस घटना में स्कॉर्पियो और इनोवा गाड़ी की मदद से अंजाम दिया गया था। सफेद रंग की इनोवा गाड़ी सचिन वाजे की होने की खबर चलते ही खलबली मची हुई है। राज्य के गृह मंत्री अनिल देशमुख इन्होंने इस घटना को लेकर पत्रकारों के सामने भी जानकारी दी। देश के उद्योगपति अनिल अंबानी इनके घर के सामने में एक अज्ञात वाहन में अवैध तरीके से कई ब्लास्ट करने वाले कई बारूद की स्टिक्स को मुंबई पुलिस ने बरामद किया था। स्कॉर्पियो को अंबानी के घर के सामने में खड़ा कर दिया था, जिसकी भनक चलते ही पूरे देश में खलबली मची है। स्कॉर्पियो के ठीक पीछे कुछ अंतराल पर सफेद कलर की इनोवा भी दिखाई दे रही है। सूत्रों के अनुसार इनोवा गाड़ी मुंबई पुलिस के एक अधिकारी सचिन वाजे की होने की खबर है। राज्य की एनआईए ने सचिन वाजे को गिरफ्तार कर उनसे तकरीबन 11 घंटे तक पूछताछ की है, जिससे मुंबई पुलिस कमिश्नर कार्यालय में खलबली मची हुई है। इस घटना में तकरीबन सात लोगों का हाथ होने का पुलिस को संदेह है। पुलिस अपनी कार्रवाई करी है। बहुत जल्दी एनआईए की टीम आरोपियों को गिरफ्तार कर सकती है। इस दिशा में एनआईए तफ्तीश करी है। ऐसी जानकारी गृह मंत्री अनिल देशमुख इन्होंने दी है।
मुकेश अंबानी के घर के सामने जो स्कॉर्पियो गाड़ी में जिलेटिन की स्टिक्स पाई गई थी, उसकी जांच और उसी प्रकार मनसुख हिरेन इसकी जो हत्या है उस, उसकी भी जांच एनआईए और एटीएस दोनों घटना की जांच कर रही है और जो भी सत्य सामने आएगा उस हिसाब से कार्रवाई की जाएगी।
स्टिक जो मिली थी उसको लेके एएनआई और एटीएस जांच कर रही है और सीपी पे अभी भी कोई भी कार्रवाई करने के निर्देश नहीं मिले, ऐसा विधान गृहमंत्री अनिल देशमुख इन्होंने किया है। गृहमंत्री के घर से कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ संजय मीरे, BCN news nagpur.